पिछले साढ़े छह साल के अंदर कोई सत्तर से ज्यादा राष्ट्राध्यक्षों को गीता दे दी गई है जो भारत आया था। खुशी की यह बात नहीं है, जो आएगा उसे तो गीता मिलेगी। जो मेरा इंटरप्रिटेशन है वो दूसरा है। मेरा इंटरप्रिटेशन यह है कि भारत की जो रक्षा पॉलिसी है उसका नैरेटिव यह था कि हम पहले हमला नहीं करेंगे, क्योंकि जो पूर्व सरकारें थी वो इतने हाई कॉन्फिडेंस के लोग थे कि उनको मालूम था कि उन पे हमला होगा, उसके बाद भी जिंदा बच जाएंगे और जिंदा बचेंगे फिर हम हमला करेंगे। तो ऐसी लो आईक्यू की हाई कॉन्फिडेंस की हमने सरकारें नहीं देखी। इस आदमी को लगा कि ये दुनिया में कहीं ये पॉलिसी होती है, आप अपने घर में करते हैं ये पॉलिसी कि एक आतंकवादी घुस जाए पहले, वो जब गोली चलाएगा उसके बाद आप चलाएंगे, तो वो गोली हवा में चलाएगा, आप उसके सीने पे चलाएंगे क्या? आप रहेंगे तब गोली चलाओगे ना भाई। इस आदमी ने बिना किसी कैबिनेट की मीटिंग के, कोई डॉक्ट्रिन नहीं थी हमारे यहां ये, लेकिन जैसे हमारे यहां महात्मा गांधी को महात्मा गांधी आप कहते हैं, और जब ये पूछते हैं कि महात्मा गांधी को महात्मा गांधी कहने के लिए भारत के संविधान में कहां संशोधन हुआ, संसद में कहां बात आई कि इनको महात्मा गांधी कहा जाए, तो पता चला आरटीआई में कि नहीं, ऐसी तो कोई बात ही नहीं है, आप अपने मन से कह रहे हैं, मत कहिए। तो बहुत सारी पॉलिसीज हमारे यहां बन गई, लेकिन कभी वो डॉक्ट्रिन नहीं बनी। तो ये जो हुआ कि साहब हमारे तो पॉलिसी ऐसा है कि हम पहला हमला नहीं करेंगे, इस आदमी ने बिना लंबी चौड़ी बात करते ही इनको लगा कि फला जगह से हमला होने वाला है, ये उठे, उन्होंने वहां जाके हमला कर दिया। अब बालाकोट में जब हमला कर दिया तो पाकिस्तानी बोले अरे ये तो कह रहे थे कि पहले हमला नहीं करते, बोले कि अब दिल्ली में लोग बदल गए हैं। एक घटना ने आपकी पॉलिसी बदली और उस पॉलिसी के बाद में जरा ध्यान रखें, ये पुरानी घटना नहीं है, जरा जाकर के देखिएगा मेरी बातों को। जिस वक्त बालाकोट पे हमला हुआ तो उस हमले में आपका एक आदमी उधर रह गया। आप पूरी दुनिया की प्रतिक्रिया से यह अंदाजा लगा सकते हैं कि आप कितना तगड़ा होमवर्क किया है। एक देश ने यह नहीं कहा कि भारत ने यह गलत किया है, उनकी बाउंड्री लागी है, क्योंकि उन सत्तर देशों का अगर आप रिएक्शन पढ़ें, सबने गीता पढ़ी थी। उन सब का रिएक्शन आप देखें तो मैं ये मानता हूं कि उन्होंने गीता लेके नहीं गए, पढ़ ली थी। इसीलिए काका ने फोन किया अमेरिका से, इसको जल्दी छोड़ दो अभिनंदन को, ये गीता का आदमी है, ये चाणक्य के मानने वाले लोग हैं, अग्नि लगा दी है शाम तक, हमें पता नहीं है तुम रहोगे नहीं रहोगे, इसको छोड़ो जल्दी। जैसा था वैसे ही छोड़ दिया। आप समझ रहे हैं क्या कहते हैं पाकिस्तान ने हमारे ऊपर बड़ा एहसान किया। शाम को वो भी आ जाते जो थे पकड़े हुए, उन्होंने कहा यह आदमी गीता का जानने वाला है और गीता ही पढ़ता है, उसमें लिखा है इसके बाद इसे क्या करना है। आपको नहीं पता हमारे देश ने अग्नि अलर्ट पे रखी हुई थी।
तो कैसे फर्क चलता है, कैसे दुनिया की राय आपके बारे में बदल जाती है और कैसे आप एकदम पॉलिसी को बदलते हैं तो दुनिया बदल जाती है। आप जब घिघियाते थे, गिड़गिड़ाते थे, तो जरा सी कोई बात होती थी, कोई कह देता था तो आपके हाथ पैर कांपने लगते थे। आज 370 पे CAA के ऊपर काका यहां आए, बोले this is the internal matter of India. ये बात नहीं थी। इसलिए मैं बार बार ये भाव आपके अंदर पैदा करना चाहता हूं, काम कोई भी कीजिए, छोटा सा कीजिए। इसलिए मैंने मराठे जी ने जो काम किया है, इसका सदियों तक इंपैक्ट रहेगा। हम सबको इस आंदोलन को घर तक पहुंचाना है। आप सबने मेरी बात पूरे धैर्य के साथ, पूरे तहम्मुल के साथ सुनी। आप जब जब बुलाते हैं मैं तब तक आऊंगा। मुझे लगता है कि मुंबई और महाराष्ट्र या गुजरात में, जहां लोग मुझसे बार बार ये पूछते हैं कि ये दो वो जगह हैं जहां पहले से इतने राष्ट्रवादी हैं, वहां जाने की क्या जरूरत है। मैंने कहा यार कि पहले तक तो मैं समझता था कि बात ठीक है, लेकिन जो अभी आपके यहाँ बंदर बांट हुआ है सत्ता का, उसके बाद लगा कि यहाँ राष्ट्रवाद की ज्यादा जरूरत है। इसलिए कुछ लोगों को बताना है, सत्ता के लालच में अपने कम से कम उस बाप को तो मत भूल जाओ जिसने पूरी दुनिया के अंदर एक ही शब्द से अपना नाम कमाया था। वो बोलता था और बिहार में लोग कपकपाने लगते थे। आज तुम उसको, तुम उस मृत आत्मा को भी श्रद्धांजलि देने से डर रहे हो। लानत है ऐसे लोगों पे जो हिंदुत्व की राजनीति करके देश को बेचने में लगे हैं। किन लोगों को सत्ता में उन्होंने बिठाया है, कौन लोग हैं वो, ये किसी से छुपा हुआ है? जो हो रहा है वो सबको पता है। इसलिए आपने भरोसा किया, वोट दिया, दोबारा गलती मत करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much.